नमस्कार, स्वागत है आप सभी के gyansammaan के मंच पे। तो यूपी पीसीएस जो है RO/ARO को टारगेट करते हुए हम लोग टेस्ट यहाँ पे देख रहे थे और इस क्रम में यदि बात करें तो हम लोग GS WORLD से जो है टोटल पाँच टेस्ट देख चुके हैं। इसके अलावा pcs mantra से टोटल पाँच टेस्ट आपका कंप्लीट हो गया है। आज इसका टेस्ट नंबर छः देखेंगे और ये आपका हिंदी का टेस्ट है और हिंदी आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, आप सभी को पता ही है। तो आप लोग मेरे साथ पैरेलली अटेम्प्ट करते रहेंगे एक एक प्रश्न। अभी चूंकि आपका एग्ज़ाम का डेट वगैरह नहीं आया, एग्ज़ाम फॉर्म नहीं आया है, तो वैसे में तभी भी हम आप सभी के लिए काम कर रहे हैं। आपको टेस्ट जो है सप्ताह में एक दो मिलते रहेगा अभी। बाकी जैसे ही नोटिफिकेशन वगैरह आ जाता है तो आपके लिए बिल्कुल एक योजनाबद्ध होकर यहाँ पे टेस्ट जो है किया जाएगा और मार्केट में जो भी बेहतर टेस्ट उपलब्ध होगा हम आपके लिए यहाँ पे करेंगे। इसके अलावा जो लोग भी चाहते हैं डेली काम करना, ठीक है, डेली काम करना चाहते हैं यानी UPPCS RO/ARO को टारगेट करते हुए, तो उनके लिए यहाँ पे मेंटरशिप प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है और मेंटरशिप प्रोग्राम में आप इनरोल हो सकते हैं। उसके लिए Telegram ग्रुप पे लिंक दिया गया है, व्हाट्सएप ग्रुप का, उसमें जाके आप ऐड हो सकते हैं। वहाँ पे जो है दस तारीख से आपको डेली जो है वहाँ पे वीक में जो है छः दिन वहाँ पे काम किया जाएगा आपके लिए। यानी उस प्रोग्राम के बारे में मैं आपको बता दूं कि वहाँ पे आपको डेली टॉपिक दिया जाएगा, ठीक है, और डेली टॉपिक का आपको टेस्ट होगा, टेस्ट आपको दिया जाएगा और उस टेस्ट का जो है डिस्कशन होगा, लाइव डिस्कशन, गूगल मीट के माध्यम से उसका लाइव डिस्कशन होगा। और वहाँ पे यदि आपको टॉपिक में कोई प्रॉब्लम होता है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ऐसा जो प्रोग्राम जनरली आप देखेंगे तो कोई आपको मार्केट में अवेलेबल है नहीं और ऐसे में आपके लिए बहुत बेहतर प्रोग्राम है और ये सारा कुछ जो है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यदि आप कहीं से प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप चाहते हैं एग्ज़ाम निकालना, तो वैसे में इस प्रोग्राम से आप जल्दी से जल्दी ऐड हो जाए, क्योंकि एक बार जो बैच रन हो जाएगा तो आपका टॉपिक कुछ एस्केप हो जाएगा जब आप आगे चल के ऐड होंगे। तो आप लोग जो व्हाट्सअप ग्रुप में लिंक दिया हुआ है Telegram ग्रुप में, और ऑलरेडी हम यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक डाल देंगे, साथ साथ कमेंट बॉक्स में भी इसका हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे, तो वहाँ से आप लोग जाके ज्वाइन हो जाएंगे। वहाँ पे आपको सारे तरह का मटेरियल वगैरह भी प्रोवाइड किया जाएगा कि इसमें कौन कौन सा मटेरियल आपको पढ़ना है। अभी थोड़े दिन पहले उसको लेके गूगल मीट पे एक डिस्कशन भी किया गया था, तो जो लोग भी वहाँ पे ऐड हैं सारा प्रोग्राम के बारे में उनको बता दिया गया है। फिर भी मैं एक बार आपको और बता देता हूँ कि वहाँ पे जो है डेली आपको वर्क दिया जाएगा, यानी टॉपिक आपको दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई भी सब्जेक्ट स्टार्ट करते हैं, अभी वहाँ मॉडर्न हिस्ट्री आपको स्टार्ट किया जा रहा है, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री से जो है बहुत सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है।
तो मॉडर्न हिस्ट्री का एक टॉपिक दिया जाएगा, टॉपिक आपको पढ़ के आना है। एक दिन पहले आपको टॉपिक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगले दिन शाम को जो है वहाँ पे nine P M, nine P M से जो है टेन पी एम के बीच आपका टेस्ट होगा, यानी पूरा आपके पास दिन रहेगा पढ़ने के लिए। और उसी समय जैसे ही आप टेस्ट सबमिट करेंगे वहाँ पे, तो टेस्ट सबमिट करने के बाद उसका डिस्कशन किया जाएगा, आंसर शीट उसका आपको बताया जाएगा, आंसर एक्सप्लेन करके बताया जाएगा। और कोई प्रॉब्लम हो सकता है तो उसी समय आप लाइव पूछ सकते हैं, चूँकि गूगल मीट के माध्यम से हो रहा है तो आप अपना प्रश्न डायरेक्टली वहाँ से पूछ सकते हैं। जो भी आपको डाउट है या आप कोई दिन भर पढ़े हैं, कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आया है तो वहाँ से आप पूछ सकते हैं। अभी डेली जो डाउट क्लियरिंग वाली फैसिलिटी है ये आपको जनरली अवेलेबल नहीं होती है, लेकिन हम चाहते हैं कि अब कहीं से भी आप बस पढ़ने वाले हों तो आपका जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो हम मदद कर सकते हैं, यानी मैक्सिमम आपकी मदद। ये चैनल भी इसी मत सोच के साथ बनाया गया कि अब यदि आप पढ़ने वाले हैं तो आपके लिए जो है बेहतर तरीके से काम किया जाएगा, यानी पैसा जो है आपके पढ़ाई में बाधा नहीं आएगा, ठीक है। और हमको ये काम करने में खुशी होती है कि अगर मेरी वजह से जो है आपके पढ़ाई में अगर एक दिशा आपको मिल सके, आप जो है किसी एग्ज़ाम में यदि सिलेक्शन पा सके तो हमारे लिए जो है वो बहुत बड़ी उपलब्धि होगी और उससे जो है खुशी हमको किसी दूसरे काम में नहीं होगी। ऐसे में हम ये काम कर रहे हैं, ये हम अपने खुशी के लिए कर रहे हैं। चलिए, तो आप लोग इस चैनल को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी पीडीएफ वगैरह के लिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पर पीडीएफ इसका दिया जाता है। दूसरा, आप लोग व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए, वहाँ भी बहुत सारा आपको पीडीएफ अवेलेबल कराया जाता है, न्यूज़पेपर वगैरह जो भी है, करंट से रिलेटेड कंटेंट हो गया या सब्जेक्ट वाइज वहाँ पे सारा कुछ आपको दिया जाता है। इसके अलावा भी आपका कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। चलिए, तो अभी थोड़ा सा जो है डेली आपको टेस्ट नहीं मिल पाएगा अभी, चूँकि BPSC का एग्जाम काफ़ी नज़दीक है, तो वैसे में BPSC का मैक्सिमम यहाँ पे कंटेंट अभी हाल फिलहाल अपलोड किया जाएगा यूट्यूब पे, बट मेंटरशिप प्रोग्राम में डेली आपके लिए काम किया जाएगा, तो वहाँ पे आप ऐड होकर अभी काम कर सकते हैं। बाकी यहाँ जैसे हम टेस्ट कर रहे थे वैसे टेस्ट करेंगे, जो भी मार्केट में बेहतर अवेलेबिलिटी होगी वो सारा टेस्ट यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। चलिए, तो एक एक प्रश्न देखते हैं, आप लोग मेरे साथ पैरेलली क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। डेली नौ बजे ये टेस्ट जो है अपलोड होता है आपको, आप चाहें तो वहाँ पे लाइव आके आप दे सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है तद्भव नहीं है? ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि तत्सम और तद्भव आपको होता क्या है। तो यहाँ पे देखिए, रूप है, रोपना है, रोटी है, रुदन है, ठीक है। यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका रूप है, ठीक है, वन मिनट, यहाँ पे जो है ये रोटी तो ये तद्भव नहीं है पूछा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे रुदन हो जाएगा, ठीक है। रुदन शब्द जो है तद्भव नहीं है, रुदन जो है क्या है, तत्सम शब्द है। ऑलरेडी मैं आपको बताया था तत्सम और तद्भव में अंतर क्या होता है, ठीक है। तो रुदन का मतलब रोना होता है, रोना क्या होता है आपका, ये तद्भव होता है, ठीक है। बाकी देखिए रूप, रोटी और रोपना, ठीक है। रूप का क्या हो जाएगा, रूप्य हो जाएगा। तत्सम क्या होता है, मूल शब्द होता है, सिंपल सा समझ जाइए। तद्भव क्या होता है, उसी का एक बिगड़ा हुआ रूप, यानी समय के हिसाब से, टाइम के हिसाब से जो उसका चेंज रूप है वही क्या हो जाता है आपका, तद्भव होता है। रोटी यहाँ पे दिया है, रोटी का रोटी का होता है आपका, ठीक है। रोपना है, रोपना का रोपण होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, दिए गए विकल्प में कौन सा शब्द तद्भव है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लटन है, लोचन है, लोक है और सत्य है। आंसर कीजिए। देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। तद्भव पूछा गया था, ठीक है। देखिए लटन, लटन का लटकना होता है, ठीक है। यहाँ पे लोचन है आपका, लोचन का आपका लोयन हो जाएगा और सत्य का क्या हो जाएगा, सच हो जाएगा। तो ये शब्द क्या है, तत्सम शब्द है। आपसे पूछा गया था तद्भव, तो लोक हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। लोक जो क्या है आपका तद्भव शब्द है और इसका अगर तत्सम पूछा जाता तो ये क्या हो जाता है आपका, लोक हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित तद्भव तत्सम में सही सुमेलित नहीं है, कौन सा इसमें तद्भव तत्सम का सही जो है सुमेलन नहीं है, ये बताना है। सलाई सलाका है, शवा सवाई, लोकुल का वह असौ। देखिए अब सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी, ठीक है। सवा का जो है तत्सम आपको ये शफाद होता है, तो ऐसे में क्या हो गया, ये गलत हो गया, बाकी सब यहाँ पे सही है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित तद्भव तत्सम में कौन सा सुमेलित नहीं है। देखिए तो यहाँ पे सही आंसर आपका क्या बनेगा, आंसर आप लोग पहले मेरे साथ करते रहिए। सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए रीता है, रीतिका, यत्र अत्र, यह अत्र, मित मित्रता, यहाँ पे माथा है, मस्तक। माथा का तद्भव जो होता है आपका, ये क्या होता है आपका, मस्तक होता है। तो यहाँ पे पूछा था सही सुमेलित, तो यही क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बाकी सब यहाँ पे गलत है। यह का जो है क्या होता है आपका, एस होता है, ठीक है। यहाँ पे रीता है, रीता का क्या हो जाएगा आपका, रिक्त हो जाएगा।
मित है यहाँ पे, मित का क्या हो जाएगा यहाँ पे? मित्र, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित तद्भव तत्सम में जो आपको बताना है कि सुमेलित है, यानी सही यहाँ भी बताना है, आंसर करें। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ठीक है, सारा कुछ यहाँ पे गलत है। साहू का जो है तत्सम साधु ही होता है। बाकी देखिए सीढ़ी का जो होता है ये श्रेणी होता है, तो ऐसे में गलत हो गया। सुंद का जो है सुगंध होता है, तो ये भी गलत हो गया। सुमिरन स्मरण, ये भी गलत हो गया, ठीक है। चलिए, शौत शब्द का तत्सम शब्द है, यहाँ पे तत्सम बताना है। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे। सौत शब्द का तत्सम शब्द जो है सपति होता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में सही सुमेलित नहीं है, गलत बताना है कौन सा है। तो आसान आसान सा प्रश्न है। देखिए जैसा या दृश्य, जो यह, माँ मृत, मातृ, चाचा, पितरो, गलत कौन सा है बताना है। देखिए सही क्या हो गया यहाँ पे? ऑप्शन सी। माँ का तत्सम शब्द क्या होता है? माता होता है। माँ का तत्सम माता होता है, ठीक है। और ये जो मातृ है ये माई का तत्सम होता है, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे सही है, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? यहाँ बताना है तद्भव कौन सा है। ध्यान से ऑप्शन को पढ़ें और आंसर करें। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ठीक है। ये बाकी देखिए स्याल, सप्त और तो, ये सब शब्द कौन से हैं? तत्सम शब्द हैं। तो का तद्भव कौन सा हो जाएगा? तेरह। सप्त दिया है, सप्त का क्या हो जाएगा? सात हो जाएगा, ठीक है। स्याल है यहाँ पे आपका, स्याल का क्या हो जाएगा यहाँ पे? साला। तो वैसे में जो है आपसे पूछा गया था कि तद्भव, देखिए सिंपल से समझ लीजिए, तत्सम मूल शब्द होता है और उसका ही एक अन्य रूप जो टाइम के साथ चेंज हो जाता है वही होता है आपका तद्भव। यहाँ पे आपको तत्सम बताना है, आंसर कीजिए। ठीक है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। बाकी आंवला, चांदी, जामुन, ये सब क्या है? तद्भव है, ठीक है। आंवला का जो होता है आमलक होता है, जामुन का जम्बू होता है, चांदी का आपको रजत होता है, ठीक है। एला जो है क्या है आपका? तत्सम शब्द है। एला का तद्भव क्या होता है? इलायची होता है, ठीक है। ये सब भी थोड़ा सा बात याद रखेंगे। और टेस्ट देने के बाद इतना आप सभी को पता चल गया होगा, हिंदी का शायद हम दो टेस्ट अभी तक डिस्कशन कर चुके हैं। तो प्रश्न आपके एग्जाम में कैसे बनेंगे, इसी तरह से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। निम्नलिखित में सही सुमेलित है आपको बताना है।
देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी, ठीक है। बाकी देखिए बाघ का बाघ नहीं होता है, व्याघ्र होता है, ठीक है। बाघ का आपका व्याघ्र होता है। हीरा, ठीक है, हीरा का जो है हीरक होता है। और यहाँ पे साखी है, साखी का साक्षी हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण का पर्यायवाची शब्द नहीं है? पर्यायवाची आपको पता ही है, ठीक है, आंसर करें। देखिए यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। यहाँ पे द्विज है, भूदेव है, विप्र है, ठीक है, ये सब ब्राह्मण शब्द के पर्यायवाची हैं, जबकि मिलिंद जो है ये भौरा का पर्यायवाची है, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पवन का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, आसान सा प्रश्न, आंसर करें। देखिए ऑप्शन हो जाएगा डी, ठीक है, तनय आपका वायु, ठीक है, मारुत, अनिल, ये सब क्या है, पवन का पर्यायवाची है। तनय जो है पवन का पर्यायवाची नहीं है। तनय शब्द जो है पुत्र का पर्यायवाची है, याद रखेंगे किसका है, पुत्र का। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा दांत का पर्यायवाची नहीं है, बताना है यहाँ पे, आंसर करें। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है। यहाँ पे रद है या रदन है या द्विज है, ठीक है, ये सब दांत का पर्यायवाची शब्द है। विबुध जो है आपका ये देवता का पर्यायवाची शब्द होता है। निम्नलिखित में से अमर्त्य का पर्यायवाची शब्द कौन सा है, यहाँ बताना है कौन सा पर्यायवाची शब्द है, आंसर कीजिए। देखिए सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन जो है, ठीक है, आंसर करें, ऑप्शन हो जाएगा बी, ठीक है, निर्जर। देखिए अमर्त्य का अर्थ क्या होता है, अमर होता है या देवता होता है, ठीक है, यहाँ पे अमर्त्य ही पूछा गया था, तो इसका मतलब ये होता है आपका अमर, ठीक है। इसमें बाकी जो दिया है आदर्श दिया है आपका, आदर्श है दर्पण का, द्रव्य है, ठीक है, द्रव्य आपका धन का है, और रामरस, ये रामरस जो है धन का जो है आपका, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया, अच्छा धन का द्रव्य हो जाएगा आपका, ठीक है, आप सुनते भी होंगे द्रव्य देना, ठीक है। निम्नलिखित में से मित्र का पर्यायवाची शब्द कौन सा है?
ठीक है, सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सहचर। ठीक है, मित्र का पर्यायवाची शब्द सहचर हो जाएगा। यहाँ पे मनोहर दिया है आपका, मनोहर रमणीय का हो जाएगा। प्रसून है, प्रसून आपका पुष्प का, और सहगामिनी, सहगामिनी पत्नी का पर्यायवाची शब्द है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुषमा का पर्यायवाची शब्द है? ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे बी, शोभा। ठीक है, शोभा जो है सुषमा का पर्यायवाची शब्द है। जबकि यहाँ पे शारदा देखेंगे, ये किसका है? सरस्वती का है। ठीक है, हेम किसका है यहाँ पे आपका? तो यहाँ पे शारदा हो गया आपका सरस्वती का, हेम हो गया सोना का, वनिता हो गया यहाँ पे स्त्री का। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यायवाची की दृष्टि से अन्य सभी से अलग है? आसान सा प्रश्न आंसर करें। यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी। ठीक है, बाकी यहाँ पे देखेंगे तो आपका गंगाधर है, चंद्रमौली है और मदनरी है, ये सब शिव का पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, ये सारा तीनों किसका है? शिव का। चलिए तो अगला आंसर देखते हैं। अच्छा, यहाँ पे मधु रिपु है, ये किसका है? ये विष्णु का है, तो ये अलग हो गया अन्य सबसे। सत्रह हो गया, अठारह देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यायवाची की दृष्टि से अन्य सबसे अलग है? वैसा ही प्रश्न पूछा गया, आंसर करें। देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रघुपति। ठीक है, यहाँ पे भूप है आपका, महीप है, नरेंद्र है, ये शब्द जो है किसका है? राजा का पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, बाकी जो यहाँ पे आपको रघुपति दिया है ये आपको पता ही है किसका है, राम का है। ठीक है, अगला देखिए, पर्यायवाची की दृष्टि से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, आंसर कीजिए। हाँ, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका। ठीक है, बाकी देखेंगे यहाँ पे तो सब सही है। गरल आपका बीस सही है। ठीक है, यहाँ पे लक्ष्मी श्री हो गया, वृष्टि पावस हो गया आपका, ये सब क्या है? सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे राम जो है सौमित्र दिया है। ठीक है, सौमित्र राम का नहीं है, ये लक्ष्मण का पर्यायवाची शब्द है, ध्यान रखेंगे। पर्यायवाची की दृष्टि से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है, यहाँ भी वही ढूंढना है आपको। देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी। ठीक है, बाकी सब यहाँ पे सही है आपको। यहाँ पे मार्तंड है, आदित्य है, सूर्य है। ठीक है, तो यहाँ पे आदित्य मार्तंड सही है आपका, नाहर केसरी, जल्दी रत्नाकर, अही जो है आपको नीलकंठ दिया है। अही का अर्थ आपको क्या होता है? सर्प होता है। ठीक है, और ये नीलकंठ की बात करेंगे तो ये मोर का पर्यायवाची शब्द होता है। अगला देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य आपको शुद्ध बताना है, ठीक है। आसान सा प्रश्न, आंसर करें। देखिए सही आंसर यहाँ पे पत्ता गिरा पड़ा पेड़ों से, पेड़ से पत्ता गिरा। देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी यहाँ पे सही हो जाएगा। पेड़ की पत्ता गिरी, पेड़ में से पत्ता गिरा और पेड़ गिर पड़ा पेड़ों, पत्ता गिर पड़ा पेड़ों से, ठीक है। यहाँ पे सही क्या है, ऑप्शन आपका बी है, ठीक है। पेड़ से जो है पत्ता गिरा, यही क्या है आपका शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा सब अशुद्ध ही है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ था पेड़ में से पत्ता गिरा, ठीक है, और यहाँ पे है पेड़ से पत्ता गिरा, दोनों देख रहे हैं एक ही जैसा लग रहा है, लेकिन देखिए जहाँ भी जैसे यहाँ पे पेड़ से क्या हो रहा है, पत्ता आपको अलग हो रहा है, तो पेड़ में से जगह पे पेड़ से यहाँ पे शुद्ध होगा, ठीक है। चलिए बाकी आप लोग कुछ लोग डी भी इसके आंसर किए होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, बिल्कुल ही आराम से धैर्य से पढ़िए फिर आंसर कीजिए इसका। देखिए दुकानदार ने ताला खोला, दुकानदार ने ताला खोला, दुकानदार को ताला खोला, दुकानदार को ताला खुलवाया। देखिए ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन सिंपल सा है, ऑप्शन ए हो जाएगा, दुकानदार ने ताला खोला। निम्नलिखित में सही वाक्य पहचानिए, बहुत ही आसान है, आंसर करें। तुम तुम्हारा काम करो, जैसा देश वैसा भेष, आप इधर बैठो, सीता गुणवान स्त्री है। देखिए आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन बी, जैसा देश वैसा भेष। देखिए पहले लिखा हुआ था कि तुम तुम्हारा काम करो, ठीक है, इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा, तुम अपना काम करो, ठीक है, तो ऐसे में गलत हो गया ये, ठीक है। आप इधर बैठो, आप इधर बैठो का शुद्ध रूप क्या हो जाएगा, आप इधर बैठिए, ठीक है। सीता जो है गुणवान स्त्री है, इसका शुद्ध रूप आपका क्या हो जाएगा, गुणवती स्त्री है, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी की पहचान कीजिए, चार ऑप्शन दिया हुआ है। अनुयायी है, निस्वार्थ है, विशेषतः है, परिणाम है। आंसर कीजिए। देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, परिणाम, ठीक है। अनुयायी, ठीक है, अनुयायी तो गलत है, आपको क्लियर ही पता होगा। अनुयायी कैसे हम लोग लिखते हैं, अनुयायी, ठीक है। यहाँ पे विशेष तय दिया हुआ है, ठीक है, इसको कैसे लिखेंगे, निस्वार्थ, देखिए निस्वार्थ भी आपको गलत लिखा हुआ है। निस्वार्थ कैसे लिखा जाता है? निस्वार्थ, ठीक है। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द बताना है। यहाँ पर शुद्ध नहीं अशुद्ध बताना है। सूची है, पैतृक है, महत्व है, यानी है। देखिए ऑप्शन डी गलत है यहाँ पे, बाकी कुछ आपको सही ही दिख रहा है। यानी कैसे लिखते हैं, ठीक है, यानी आपको ऐसे लिखते हैं। अगला देखिए प्रश्न संख्या 26, इसमें प्रक 60 प्रश्न है और जैसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं बिल्कुल उसी पैटर्न पे है। इनमें से शुद्ध वर्तनी शब्द बताना है, बहुत आसान सा प्रश्न, आंसर करें। यहाँ क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, उपयुक्त, ठीक है, उपयुक्त जो है ये शुद्ध है, बाकी कुछ यहाँ पे अशुद्ध ही दिख रहा है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले कथन को पहचान कीजिए। अच्छा प्रश्न आंसर कीजिए। भीष्म ने अपनी प्रतिज्ञा पूरी की, हमें सीधे मार्ग का अनुसरण करना चाहिए। दिल्ली जमुना के किनारे पर बसी है, होली फागुन मास में मनाई जाती है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन डी, ठीक है। देखेंगे तो भीष्म ने अपनी जो है प्रतिज्ञा पूरी की। यहाँ पे देखेंगे प्रतिज्ञा शब्द ही गलत दिख रहा है सीधे, ठीक है। यहाँ शुद्ध आपको वर्तनी बताना था। हमें सीधे साधे मार्ग का अनुसरण करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं तो यहाँ पे सीधे ही आपको, सीधे तो यहाँ पे आपको सही दिख रहा है। मार्ग अनुसरण ये गलत दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। दिल्ली जमुना के किनारे जो है बसी है, यहाँ पे देखेंगे तो जमुना नहीं होगा, आपको क्या होगा? यमुना होगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आसान सा प्रश्न आंसर कीजिए। देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सदृश्य, बाकी सब यहाँ पे गलत है, ठीक है। अगला देखिए प्रश्न संख्या 29, श्री कृष्ण ने अनेकों नाम है, श्री कृष्ण का अनेकों नाम है, इसका शुद्ध रूप क्या होगा? यहाँ पे ध्यान से पढ़िए और आंसर करने का प्रयास कीजिए आप लोग। श्री कृष्ण के जो है कई नाम है, श्री कृष्ण के विभिन्न नाम है, श्री कृष्ण का अनेक नाम है, श्री कृष्ण के विविध नाम है। आप लोग आंसर कर लिए होंगे। यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, श्री कृष्ण के अनेक नाम है, ठीक है। अनेक जो है आपको बहुवचन के साथ उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। अनेकों जो है यहाँ पे एक जगह लिखा हुआ था, तो ऐसे में अनेकों क्या था आपको गलत था। अनेक खुद बहुवचन है तो इसके लिए अनेकों लिखने की जरूरत नहीं है। दिए गए शब्द में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आसान सा क्वेश्चन है। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सच्चिदानंद। बाकी देखिए गलत ही यहाँ पे घनिष्ठ जो दिया है आपको गलत ही है, ठीक है। यहाँ पे ये ठा हो जाता तभी आपका शब्द सही हो जाता। संसारिक गलत लिखा है, सीधे दिख रहा है आपको, ठीक है।
उसके बाद देखिए शमशान, ठीक है, ये भी आपको गलत लिखा हुआ है, ठीक है, ये क्या हो जाता है आपका शम जो है आधा सौ होता है यहाँ पे। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित में गलत वर्तनी का वाक्य की पहचान कीजिए, ठीक है, आंसर कीजिए आप लोग। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे बी। मेरा नाम राधा रमन है, विक्रमादित्य लोकप्रिय शासक थे, संज्ञा के चार उदाहरण दो, कृष्ण बंसी बजाते थे। यहाँ पे आपको गलत वर्तनी बताता था, बताना है। तो कृष्ण जो है बंसी बजाते थे, देखिए यहाँ पे बंसी ये शब्द गलत लिख रहा है, ठीक है, बंसी आपको पता ही है कैसे लिखते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए जब क्वेश्चन में इंडिकेट कर दिया बर्तनी तो बर्तनी पर ध्यान देंगे। यहाँ पे अशुद्ध बर्तनी बताना है आपको, आंसर कीजिए। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन ए, ठीक है। उज्जवल आप सभी लिखते होंगे, उज्जवल कैसे लिखते हैं हम लोग, उज्जवल, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट पूछा हुआ है कि श्याम जल से जो है पौधे सींच रहा है, वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा, ठीक है, आंसर कीजिए। इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, श्याम पौधे सींच रहा है, श्याम पौधे को जल से सींच रहा है, पौधे का जल से सींच रहा श्याम, तो स्पष्ट गलत है, जल से सींच रहा श्याम पौधे को, ठीक है। तो ये काफ़ी आसान सा प्रश्न था। प्रश्न संख्या थर्टी फोर देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है। बच्चों ने कहा था पर आपने नहीं सुना, पेड़ों से पत्ता गिरा, अमित ने जेब से दस रुपये का नोट निकाला, विद्या सदैव साथ रहने वाला धन होता है। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे डी, ठीक है, विद्या जो है सदैव साथ रहने वाला धन होता है, यह क्या है आपका अशुद्ध है, ठीक है। विद्या सदैव जो है साथ रहने वाला धन होता है, यहाँ पे आप देख ही पा रहे हैं कि गलत क्या है, यहाँ पे आपको सदैव है, सदैव होता है, सदैव, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है। आसान सा प्रश्न, आंसर करें। मैं सारी रात भर जगता रहा, दिन भर वह कड़े परिश्रम करता रहा, प्रत्यक्ष के प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, फलों का विक्रेता मुझे प्रतिदिन फल देता दे जाता है। यहाँ शुद्ध बताना है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। यहाँ पे देखिए, मैं सारी रात भर जगता रहा, मैं सारी जो है रात जगता रहा, सही होता। लिखा हुआ है दिन भर वह कड़े परिश्रम करता है, दिन भर वह परिश्रम करता है, ठीक है। प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता जो है नहीं होती है। तो यहाँ पे देखेंगे तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन सी में आप लोग ध्यान दिए होंगे, प्रत्यक्ष के लिखा हुआ है, प्रत्यक्ष को होता है, ठीक है, ध्यान देना है एक एक शब्द पे, फिर आप गलत नहीं करेंगे। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी पहचान कीजिए। अच्छा, किन्हीं को स्लो लग रहा है तो आप लोग स्पीड फास्ट करके इसको देख सकते हैं, यूट्यूब आपको ऑप्शन देता है। सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए अशुद्ध वर्तनी बतानी है आपको, सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बाकी सब सही है, यहाँ पे निर्दय, प्रमाणिक है, बहिरंग है, एकांतिक जो है यहाँ पे अशुद्ध है, यहाँ पे क्या होता है आपको इसका शुद्ध रूप एकांतिक, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, आंसर कीजिए आप लोग, आसान सा प्रश्न है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन डी, ठीक है। व्यवहारिक आपको पता ही है, व्यवहारिक हम लोग कैसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, शुद्ध शब्द यहाँ पे बताना है, ठीक है, शुद्ध शब्द कौन सा होगा, आसान सा प्रश्न है, ऑप्शन ए औद्योगिक, देखिए शुद्ध शब्द है, बाकी यहाँ पे गलत ही है। मंदाकिनी की जलधारा अजस्र के रूप में प्रवाहित हो रही है, रेखांकित शब्द का शुद्ध रूप क्या होगा? देखिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन आपको बी हो जाएगा। मंदाकिनी की जलधारा जो है इसका शुद्ध रूप यहाँ पे देखेंगे तो अजस्त्र के रूप में प्रवाहित हो रही है। निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध शब्द है बताना है। अंत्योक्ति है, कवयित्री, पूज्य है, पक्षीगण है, पक्षीगण। देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी, ठीक है, पक्षीगण शुद्ध शब्द है। बाकी देखिए यहाँ पे ये क्या होता है, अतियुक्ति होता है, ठीक है, कवियत्री नहीं होता है, कवयित्री होता है, ठीक है, कब होता है यत्री, तो ऐसे में गलत हो गया। पूज्य तो आपको क्लियर दिख रहा है, पूज्य भी आपको गलत है, पूज्य ऐसे होता है। अगला देखिए, अभिज्ञ का विलोम नहीं है बताना है, ठीक है, सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है, अभिज्ञ शब्द का विलोम क्या होता है, अज्ञ होता है, ठीक है। यहाँ पे अभिज्ञ का विलोम नहीं है पूछा गया है, ठीक है, तो अज्ञ भी होता है, अभि का विलोम अनभिज्ञ भी होता है, ठीक है, अभिज्ञ भी हो जाएगा, यहाँ पे चतुर जो है नहीं होगा, ठीक है।
अगला देखिए क्वेश्चन संख्या फोर्टी टू, फोर्टी टू इधर ही होगा, ठीक है। देखिए क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से ओतप्रोत शब्द का विलोम शब्द नहीं है। आंसर कीजिए। देखिए सही क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, विलोम शब्द है बताना है तो विहीन हो जाएगा ओतप्रोत का, ठीक है। यहाँ पे अनिस है, आपको अनिस शब्द जो है इसका विलोम होता है, ठीक है। प्रगामी है, संयुक्त है आपका, संयुक्त शब्द जो है संयुक्त शब्द का विलोम होता है। शब्द और उनके विलोम शब्द के संदर्भ में बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है, आंसर करिए। यहाँ पे अर्जित है उपलब्ध, अदोष सदोष, अवेक्षा अन्वेक्षा, आलोक तिमिर। देखिए यहाँ पे देखेंगे ध्यान से तो ये आलोक का तिमिर ही होता है, अवेक्षा अन्वेक्षा अदोष। यहाँ पे अर्जित उपलब्ध, अर्जित शब्द का विलोम जो होता है अनर्जित होता है, तो ऐसे में ये गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, देखिए अतिवृष्टि, अनावृष्टि, ग्रह जो है त्याज्य, स्वार्थ, हितार्थ, अनुग्रह, विग्रह। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे चूंकि सही नहीं बताना था यानी गलत बताना था, ठीक है। स्वार्थ का क्या होता है, परमार्थ होता है, ठीक है, याद रखेंगे, बाकी सब यहाँ पे ठीक ही है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, छली, निश्चल, भोगी, योगी, जागृति, शयन, निष्काम, सकाम। सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या बताना था, गलत बताना था। देखिए छली निश्चल ही होगा, भोगी का योगी सही है बिल्कुल, निष्काम सकाम ही होगा, जागृति का क्या हो जाएगा आपका, सुसुप्ति। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कृपा का विलोम है। कृपा का विलोम क्या होता है आपका, कोप, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला देखिए 46 हो गया, 47, औरस का विलोम शब्द है, आसान सा प्रश्न है, आंसर कीजिए। औरस का विलोम क्या हो जाएगा यहाँ पे, जारज, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युक्त त्रुटिपूर्ण है, गलत बताना है कौन सा है। देखिए यहाँ पे उत्पत्तिया का, अधिपत्या का, मृदुल रुक्ष, अपर्ण समर्पण, चांचल्य, स्त्रय। सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन सी, चूंकि यहाँ पे पूछा है कि कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे ठीक दिख रहा है। अर्पण का विलोम जो होता है ग्रहण होता है, ना कि समर्पण। अगला देखिए 49, पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द जो है त्रुटिपूर्ण है, ठीक है, यानी सेम वही आपसे प्रश्न है। भूषण है भूषण, निरत विरत, यवन जरा, अनायास शयास।
आंसर करें। देखिए भूषण का दूषण होता है, तो ऐसे में यही गलत है, यही आपका सही आंसर बन जाएगा। निम्नलिखित में से प्राचीन शब्द का विलोम शब्द है, प्राचीन का विलोम बताना है, आंसर कीजिए। पुरातन है, वर्तमान, अवाचीन या विपुल। देखिए पुरातन तो इसका विलोम शब्द नहीं होगा, ठीक है। प्राचीन का विलोम क्या हो जाएगा? अवाचीन हो जाएगा। पुरातन जो है नूतन का विलोम है, ठीक है। तो ऐसे में ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न संख्या इक्यावन, जो पहले कभी ना हुआ हो इसको एक शब्द में क्या बोलेंगे? ठीक है, अद्भुत, अभूतपूर्व, अपूर्व या अनुपम। जो पहले कभी ना हुआ हो इसे क्या बोलेंगे हम लोग? अभूतपूर्व, ऑप्शन बी हो जाएगा। अद्भुत का मतलब क्या होता है? बड़ा आश्चर्य या विस्मय उत्पन्न करना, ये अद्भुत होता है आपका। अनुपम का अगर देखेंगे तो अनुपम का अर्थ होता है बेहद उत्कृष्ट, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से सही मेल छांटे, ठीक है, आंसर कीजिए इसका। देखिए जिसका अंत ना हो अतुलनीय, जिसका तुलना ना हो अनुदित, जिसका अपराध सिद्ध हो अपराधी, जो साध्य ना हो असाधित। यहाँ पे सही मेल आपको छांटना है। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, जिसका अपराध सिद्ध हो उसे अपराधी ही बोलते हैं, ठीक है, इसमें कोई डाउट तो होगा नहीं। जिसका अंत ना हो उसको अनंत बोलते हैं, अतुलनीय नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं? अनंत, जिसका कभी अंत ही ना हो। जिसकी तुलना ना हो उसको क्या बोलते हैं? अतुलनीय बोलते हैं, ठीक है। ये जो ऊपर सब दिख रहा है आपको, जो साध्य ना हो, ठीक है, इसको असाध्य बोलते हैं, असाध्य। अगला देखिए, जो कभी बूढ़ा ना हो के लिए एक शब्द बताना है, कौन सा होगा? आसान सा प्रश्न है। देखिए सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? अजर, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पे अजहर भी है। अजहर क्या होता है? जो न गिरे न झरे उसे अजहर बोलते हैं। सदा प्रसन्न रहने वाला वाली या कला प्रेमी नायिका। आंसर कीजिए। देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी। अगला देखिए, इतिवृत्त शब्द के लिए उचित वाक्यांश का चयन कीजिए। किसके लिए? इतिवृत्त के लिए। तो यहाँ पे दिया है वृत्तांतों का घटनाक्रम है, जनसाधारण से प्रचलित धारणाएं है, समाज की घटनाओं का क्रमवार ब्यौरा या सीमा का अनुचित जो है उल्लंघन। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, समाज के घटनाओं का क्रमवार ब्यौरा, ठीक है। अगला देखिए प्रश्न संख्या छप्पन, असुमिलित जोड़े को आपको चयन करना है, ठीक है। देखिए, जिसको पार देखा जा सके अपारदर्शक, दो बार जन्म लेने वाला द्विज, अनुचित बात के लिए आग्रह दुराग्रह, जो कुछ नहीं जानता उसको अज्ञ बोलते हैं, ठीक है। बताइए, देखिए जिससे पार देखा जा सके उसे अपारदर्शी नहीं पारदर्शी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पारदर्शी। तो ऐसे में गलत हो गया, बाकी सब सही है। दो बार जन्म लेने वाले को द्विज ही बोलते हैं, जो कुछ नहीं जानता अज्ञ, जिसका कोई आकार ना हो, ठीक है, आसान सा प्रश्न है, वो क्या हो जाएगा? निराकार, ठीक है, जिसका कोई आकार ना हो। यहाँ पे नकार दिया है, निषेध या मना करने के लिए बोलते हैं हम लोग। यहाँ पे अल्पकार दिया है, छोटी अवधि के लिए, और यहाँ पे आपको विकार भी दिया है, किसी स्थिति विशेष में प्रतिकूल परिवर्तन के लिए। बिजली की तरह तीव्र वेग वाले को क्या बोलते हैं? देखिए ऑप्शन यहाँ पे कौन सही हो जाएगा? बी, विद्युत वेग, ठीक है, विद्युत जो है वेग आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, जिस पत्नी का पति बाहर हो के लिए उपयुक्त शब्द क्या होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रोषित जो है पति का, ठीक है। यहाँ पे अप्रत्याशित दिया है, जिसकी जो है आशा न रही हो उसे अप्रत्याशित ही बोलते हैं। अप्राकृत, जो प्रकृति के अनुरूप नहीं हो। अस्वस्थ, ठीक है, जिसे जो है आश्वासन दिया गया हो वह अस्वस्थ होता है। और लास्ट प्रश्न है आज का, समुद्र की आग के लिए उचित शब्द क्या है? समुद्र की आग के लिए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? सी, ठीक है, जलागम। यहाँ पे है आपको दवानल, दवानल जो होता है वन या जंगल की आग को कहते हैं हम लोग। बड़वानल दिया है यहाँ पे, ठीक है, बड़वानल का अर्थ क्या होता है? समुद्र में आग से है। और यहाँ पे विषाग्नि दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे जो है अपना ऑप्शन कौन सी बनेगा। तो हम लोग साठ प्रश्न फिनिश किए। अब नेक्स्ट टेस्ट जो है आपका टेस्ट नंबर सात आपको मिलेगा फिर से। तो आप लोग धैर्य बना के, पेशेंस बना के थोड़ा रखेंगे, जो भी RO/ARO से रिलेटेड है। बाकी आपके लिए डेली काम जो है दस अगस्त, ठीक है, दस अगस्त से जो है आपको स्टार्ट किया जा रहा है। तो आप उस मेंटरशिप प्रोग्राम में ऐड होके आप डेली टास्क जो है कंप्लीट करके डेली टेस्ट डिस्कशन के साथ कोई डाउट हो तो आप पूछ भी सकते हैं और अपना मूल्यांकन जो है कर सकते हैं। चलिए, तो फिर हम लोग नेक्स्ट टेस्ट सीरीज में मिलते हैं। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।